क्या आप जानते हैं भगवान श्री राम के जनम से पहले भी उनकी मूर्ति की पूजा होती थी और आज भी यह मूर्ति अस्तित्वम है और लाखों सालों से इसकी पूजा की जा रही है इस मूर्ति को स्वैम श्री राम के पिता राज़ा दशरत उनके पिता अज से लेके का देरी किये खोलते हैं सीक्रेट ओफ कुरानाज यह घटना है त्रेता युग राम राजय अयोध्या नगरी अयोध्या में भगवान का बहुत ही शुद्ध निष्ठावान ब्राह्मन भक्ति रहता था और इस भक्ति ने एक ब्रत लिया था कि जब तक श्री राम के दर्शन नहीं करूँगा अन्यजल ग्राण नहीं करूँगा तो उस समय भगवान श्री राम फ्रते दिन महल के बहार आते और सारे अयोध्या वास्यों के पिंदर्शन देते और इसी प्रकार यह भग भी भगवान के दर्शन करते और उसके बाद ही अन्यजल ग्राण करते रुकिय परन्तो तब क्या होता जब शी राम अयोध्या से बहार जातें तो ये ब्रामनभग तब तक बूकि प्यास दे रहतें जब तक कि शी राम वापिस आकर दर्शन नहीं देतें कई बार श्री राम दो दिन तक और पाँच जन के लिए राद तारे की वजे से अयूद्या से बहार होते हैं एक बार भगवाद श्री राम बड़े लंबे समय के लिए अयूद्या से बहार वे ये वही मूर्थी है जिसे स्वयम की राजा द्वारा पूजा गया, इंक्लूडिंग श्रीराम की पता दशरत. और जब स्वयम श्वयम आए, तो वे अपनी मूर्थी की पूजा क्यो करते? तो उन्होंने इस मूर्टी को अपनी अल्मारे में रख दिया यह मूर्टी आज भी मौजूद है वीडियो के एंड में इसकी लोकेशन आपको बताएंगे श्री राम उस ब्राह्मन भक्त को बुला कर अपनी मूर्टी से सौब देते हैं और बगवान उससे यहाँ निरदिश दीते है कि मुचुमें और मेरी मूर्टी में कोई भी अल्थर नहीं है और इस मूर्टी के दर्शन करके आप नित्य अंजल ग्रहन करें इस प्रकार यह राम भग नित्य मूर्ति के दर्शन करके और भोग लगा कर अधन प्रसाग्रान कर काफी समय बीच गया और जब यह ब्रामन भग नूड़े हो गए तो इस मूर्ति की सेवा में उन्होंने अपने आप को असमर धनवफ किया और उन्होंने अविचार किया कि मूर्ति किसको दी जाए और उस समय उन्हें हनवान जी से उचित और कोई भक्त नहीं लगा और उन्होंने यह विग्रह हनवान जी को सौब दी और हनवान जी इस विग्रह को प्राप करके अत्यंत प्रसन हुए वे हमेशा इस मूर्थी को अपने गले से लभाय रखते यह विचार करकी उन्होंने इस मूर्थी को गले में बाद लिया और इसी प्रकार से वा राम का वजन करते और भगवाल श्री राम को प्रसंद करते पर बार में यह विग्रा अदमान जी ने पांड़ों में से एक बाह बींग से प्रस्तना होके उन्हें सौप दी और बार में पांड़ों मंच के अन्तिम राजा शेम कांत ने यह मूर्थी ओड़िसा की गंजपती राजा की सद्रक्षन में सौप दी और मदवे संत्रदाय के आपचार यह मैदवाचार यह जब ओड़िसा आए तो यह विग्र अपने मठ ले आए और अपने मठ में मूर्थी के स्ताप्णा करके पूजा शुरू कर दी और तब से लिके आज तक लाग को साहर बीद गया है और आज विव मूर्थी अस्तित्वम है इस मूर्थी का नाम है मोलराम देवारू यह मूर्थी आदरप्रदेश राज्य के बत किसी भी व्यक्ति के बारे में जानकरी प्राप्त करने के लिए उसका अस्तित्व में होना जरूरी है इस मूर्थी की पूजा तो श्री राम की जनम के लाखो वर्ष पहले से हो रही थी कैसे तो प्रिष्ट यह आता है श्री राम के जनम से पहले उनकी मूर्थी कहां से आ तो इसका उत्तरह में मिलता है बगवन गीता के अध्याय चार श्लोक संक्या साथ और आठ में बगवान शिप्रिष्ण कहते हैं कि अध्धर्म का विनाश करने और धर्म की फुनरस नापना करने दुष्टो का नाश वो बगतों की रक्षा करने मैं हर युग में अफ्तार लेता हूँ श्लोक में युगे युगे शब्द इंपॉर्टिंट है वेदिक शास्त्रों के अनुसान समय की परिवर्तन को चार युगों में बाटा गया है पहला सत्युग, दूसरा त्रेता युग, तीसरा द्वापर युग और चौथा कल युग इन अलग-अलग युगों में बगवान अलग-अलग अफ्तार लेते हैं मतलब जब युग चेंज होगा तो उस युग में पॉर्ट सा अफ्तार प्रकट होगा ये पहले से फिक्स है सत्युग में मत्या, कुर्मा, वरा, नर्सिमा अफ्तार प्रकट होगी त्रेता युग में वावन, परशुराम, श्री राम अफ्तार प्रकट होगी दौपर युग में श्री कृष्णा और बलराम प्रकट होगी कल यूग में कल की अवतार प्रकट होगी इन अवतारों को हमारे शांस्त्रों में यूग अवतार कहा गया है और इनकी प्रकट होने का यूग फिक्स होता है इसे एक एक जामपल से समझ सकते हैं जब सूर्य अस्थ होता है तो सूर्य मरा नहीं है और जब अगले दिन उखता है तो नए सूरी ने जन नहीं लिया है ये वही सूरीय अपने समय के अनुसार प्रकट और अप्रकट होते रहता है वैसी भगवान का आना जानवी सूर्यास और सूर्योदे जैसा है युग की अनुसार भगवान प्रकट और अप्रकट होते रहे हैं तो भगवान शीराम की जिन्दम से पहले उनकी मूर्ति का होना कोई संदे जन्दक या अश्चरी चकेत होने वानी बात नहीं है इस त्रीतायुक से पहले भी किसी और त्रीतायुक में भगवान शीराम अफ्टर ले चुके थे और भगवान का अस्टिक पर शाश्वत है इस वीडियो को लाइक करें और बगतों को शेर करें ऐसी और भी अदबुद्ज रोचक कताय सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें स्यादर राम चंडर की जय जय श्री राम